तो गुजरात में आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस नेता राहुल गांधी सोमवार को अहमदाबाद पहुँचे। सूबे में 27 साल सत्ता का वनवास तोड़ने के लिए राहुल गांधी ने कई बड़े ऐलान किए हैं। राहुल गांधी ने वायदा किया कि अगर उनकी पार्टी गुजरात में सरकार बनाती है तो वो किसानों का तीन लाख रुपए तक का कर्ज जो है वो माफ कर देंगे। इतना ही नहीं, राहुल गांधी ने किसानों को मुफ्त बिजली, घरेलू कनेक्शन पर 300 यूनिट फ्री बिजली जैसे वायदे भी कर दिए हैं। कांग्रेस ने गुजरात में बीजेपी के सियासी आधार को तोड़ने के लिए केजरीवाल की तरह फ्री का दाव खेला है। अब ऐसा लगता है कि कांग्रेस कर्ज माफी का ऐलान कर किसानों का दिल जीतना चाहती है। राहुल गांधी ने चुनाव से पहले किसानों को साधने के लिए कर्ज माफी से लेकर मुफ्त बिजली देने जैसे कई अहम वादे भी किए हैं।
ड्रोन ચાલુ કરો ડ્રોન સ્ક્રીન ઉપર.
सरदार पटेल जी होते, मैं आपसे पूछता हूँ, गुजरात की जनता से पूछता हूँ, अगर आज सरदार पटेल जी होते, क्या वो उद्योगपतियों का कर्जा माफ करते या किसानों का कर्जा माफ करते? अगर आज सरदार पटेल जी होते तो किसानों के खिलाफ वो ये तीन कानून कभी लाते? सवाल ही नहीं उठता। मर जाते मगर ये कानून नहीं पास होने देते। ये सच्चाई है। एक तरफ मूर्ति बनाते हैं और दूसरी तरफ उन्हीं की सोच पर आक्रमण करते हैं, उन्हीं का अपमान करते हैं। कांग्रेस पार्टी ने chattishgarh में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, पंजाब में, कर्नाटक में किसानों का कर्जा माफ किया। जहाँ भी हम सरकार में आए, हमने कहा पहला काम सरदार पटेल जी जो करते वो हम करके दिखाएँगे, और हमने कर्जा माफ कर दिया। और यहाँ भी, यहाँ भी तीन लाख रुपए तक का कर्जा हम माफ करेंगे हर किसान का। आप देखिए, मैंने आपसे पहले कहा आप लड़ किसके खिलाफ रहे हो। आमतौर से लोकतंत्र में राजनीतिक पार्टियों के बीच में लड़ाई होती है।